नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम सीखेंगे कि हम गूगल पे से कैसे पैसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले गूगल पे में चलते हैं और सबसे पहले आपको न्यू पेमेंट वाला ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है उसमें दोस्तों चले जाना है। न्यू पेमेंट में दोस्तों जैसे ही आप जाएंगे तो दोस्तों उसके बाद आपको दिखेगा UPI आईडी और क्यूआर, तो इसमें आपने दबा देना है। उसके बाद आपने UPI आईडी वाले ऑप्शन पर दबाना है। अब दोस्तों टू यानी जिससे आप रिक्वेस्ट करोगे उसकी UPI आईडी डाल देनी है और फिर वेरीफाई जैसे आप दबाओगे तो Google Pay UPI आईडी को वेरीफाई करेगा कि वो ठीक है कि नहीं। अब उसने बता दिया कि हाँ ये आईडी ठीक है और जितने पैसे मांगने हैं रिक्वेस्ट में आपको दबा देना है और उतने पैसे आपको रिक्वेस्ट कर लेने हैं। तो दोस्तों गूगल पे से आप सिर्फ पैसे भेज ही नहीं रिक्वेस्ट भी कर सकते हो। और इसका ये फ़ायदा है कि आप N F T I M P S की जगह अगर कोई आपसे पैसे डायरेक्ट रिक्वेस्ट कर ले तो आप उसे एक्सेप्ट करके ही पैसे भेज सकते हो। जैसे कि देखिए सौ रुपये हमने रिक्वेस्ट कर लिए हैं सात बज के अड़तालीस मिनट पे। अब उसके बाद जैसे दोस्तों ये मेरा ही खाता है जिससे मैंने रिक्वेस्ट किए हैं, तो मैं अपने यू मोबाइल ऐप यानी जिस खाते से पैसे रिक्वेस्ट किए गए हैं उस खाते की ऐप में जाऊंगा और लॉगिन करूंगा। दोस्तों ज़रूरी नहीं कि किसी और ऐप से आप गूगल पे से कोई और दूसरा यूज़र है उसके पास भी गूगल पे है उससे भी आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जैसे मैंने अपने ही एक UPI आईडी से दूसरी UPI आईडी से पैसे मांग रहे हैं तो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह से हम उसको एक्सेप्ट करेंगे। तो भीम UPI में मैं गया, पेंडिंग रिक्वेस्ट में गया। अब ये देखिए सौ रुपये की रिक्वेस्ट आई हुई है तो उसको मैं एक्सेप्ट कर दूंगा। अब ऊपर है जिससे रिक्वेस्ट है पैसे की, यानी जिससे मांगा गया है, और नीचे जिसने मांगा है। अब जैसे ही मैं अपने इस ऐप की UPI पिन डाल दूंगा, मैंने दोस्तों इसका मतलब है अप्रूव कर दिया। आप चाहे रिजेक्ट भी कर सकते हैं रिक्वेस्ट। जैसे ही मैंने अप्रूव किया तो यहाँ पर थोड़ा हैंग हो गया सिस्टम, तो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर रिसीव का देखिए दोस्तों मैसेज आ गया, तो पैसे रिक्वेस्ट किए और दूसरे ने अप्रूव किए और पैसे रिसीव हो गए। तो ये बहुत अच्छा तरीका है। N F T R D S के बगैर ही आप सिर्फ रिक्वेस्ट भेज दीजिए, पैसा दोस्तों दूसरा अप्रूव करेगा व्यक्ति और आपके खाते में आ जाएंगे। तो ये दोस्तों बहुत ही शानदार और दमदार स्टेप है UPI का। तो बिना I M P S N E F T के आप ये काम कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों मेरी ट्रांजैक्शन में सौ रुपये आ गए। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर देना और यदि आप हमारे सब्सक्राइबर नहीं चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।